हेलो दोस्तों, मैं हूं कुंजन मौर्य और आप सब देख रहे हैं Smart khet khalihan यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम मटर के बारे में बात करेंगे। मटर में कौन सी वैरायटी का हम बुआई किए हुए हैं और मटर हमारा कितने दिन के का हो चुका है, इसके बारे में हम जानकारी देंगे। ही साथ ही कितने डीएपी का प्रयोग किया किए हैं और किस विधि से हम बुआई किए हुए हैं, इसका भी पूर्ण हम जानकारी देंगे। इसलिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखिए। आइए अब वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप सब देख सकते हैं कि जो हमारा यह मटर का वैरायटी है, यह धान्या का है, जो कि ग्रीन पर्ल के नाम से आता है, जो इटली इम्पोर्टेड वैरायटी है। इस वैरायटी का जो मेन खासियत है, इसकी जो फली है लंबा होता है और जो आप देख सकते हैं किस प्रकार से फल लिया हुआ है और इसे पांच बार तुड़ाई किया जा सकता है। जैसे दूसरा मटर है, जी एस टेन है और आज़ाद पी थ्री है, इन सब मटरों की अपेक्षा इसकी तुड़ाई दो तुड़ाई अधिक है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि यदि आप दो फली तुड़ाई अधिक करते हैं तो उत्पादन भी अधिक मिलना है, इसलिए यह वैरायटी जो है हमने इसका प्रयोग 10 से 12 केजी पर एकड़ के हिसाब से हम मज़दूरों के द्वारा मेड़ पे इसका बिजाई करवाए हुए हैं। आप सब देख सकते हैं जो मेड़ हमारा है इतना ऊंचाई पे है कि हम जब इसका बुआई करवा रहे थे तो हम पहले ही इसमें मेड़ का मेड़ बनवा करके उसके बाद हम मेड़ पे एक एक जो सीड्स हैं उसको चार चार अंगूर पे लगवाए हुए हैं, एक साइड एक दो तीन। और कल्लों की बात करें तो आप देख सकते हैं कल्लों की संख्या एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन चार। अब देख सकते हैं चार चार पाँच पाँच कल, कल्ले तक इसमें लिए हुए हैं। देख सकते हैं दो एकड़ में हम 25 किलो बीज का उपयोग किए हुए हैं, जो कि जितने भी हम बीज का उपयोग किए हुए हैं सब मेड़ पे ही मजदूरों के द्वारा इस पे लगवाया गया है, क्योंकि सीड ड्रिल की अपेक्षा मजदूरों से जो है कि लागत कुछ अधिक आता है, लेकिन जो सीड है वो हमारा सीड का बचत होता है। एक एकड़ में सीड ड्रिल से जो बुआई का बीज खपत होता है लगभग में 30 केजी, और हम दो एकड़ में 25 केजी में ही हाथ द्वारा इस पे लगवाए हैं मेड़ पे। और मेड़ पे लगवाने का एक फ़ायदा यह भी है कि कल्लों की संख्या जो है इस पे मेड़ पे अधिक है और ज़मीन की अपेक्षा। हम आपको ज़मीन वाला भी दिखाएंगे अभी।
जैसा कि आप देख रहे हैं, अभी तक हम इसमें सिर्फ डीएपी का प्रयोग जो शुरुआती बुआई के समय हम किए हुए हैं, उसके बाद दूसरा कोई भी इसमें जो रसायन का प्रयोग नहीं किए हुए हैं, जिस खाद या उर्वरक का। इसमें हम बस जो है कि 25 से 30 दिन के बीच में एक बार इसमें खरपतवार नियंत्रण के लिए इमीडिएट थापर दवा का उपयोग किए थे, जिससे कि खरपतवार कुछ हद तक कंट्रोल में है। आप सब देख सकते हैं, जो भी खरपतवार है देखिए लाल हो चुका है। मेड़ पे लगाने की खासियत यह भी है कि जब पौधा टेढ़ा होकर नीचे गिरता है तो कल्ला लेकर दूसरा नया शाखा निकलता है, जैसे देख सकते हैं आप यहाँ पे भी एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक उसी प्रकार से सब मेड़ पे ही है। हमारा जो मटर का यह पौधा है लगभग में साठ दिन का हो चुका है, क्योंकि हम दस से पंद्रह के बीच नौ अक्टूबर माह में इसका बिजाई किए थे और अभी आज जो है हमारा पंद्रह नवंबर पंद्रह दिसंबर चल रहा है। आप सब देख सकते हैं पूरा हमारा दो एकड़ में जो मेड़ पे हम बिजाई किए हुए हैं उसका यह है। और जो एक एकड़ हम डायरेक्ट नाली में ही जो किए हैं उसका भी हम दिखाएंगे अगली वीडियो में। यदि इसकी बिजाई और खरपतवार नियंत्रण का वीडियो देखना है तो प्लेलिस्ट में वीडियो उपलब्ध है, आप देख सकते हैं। यदि यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।